प्यारे बच्चों, अभी इस वीडियो में हम अपना Quadraticequationformula की सहायता से द्विघात समीकरण की मूल ज्ञात करेंगे, इस फॉर्मूले को समझेंगे कि इसमें क्या कैसे होता है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, कोई भी पार्ट स्किप मत करना, जस्ट दो मिनट का वीडियो है। देखिए बच्चों, यदि हमारी equation a x square plus b x plus c is equal to zero के फॉर्म की हो और जहाँ पर a not is equal to zero हो, तो यह हमारी Quadratic equation कहलाती है। और इसके रूट ज्ञात करने के लिए हम एक फॉर्मूले को काम में लेते हैं जिसे हम अपना Quadratic equation formula कहते हैं। यह होता है x बराबर minus b plus minus under root of b square minus four a c बट्टे टू ए, जहाँ पर b जो x का गुणांक है, a x square का गुणांक, c हमारा यहाँ पर कांस्टेंट टर्म है। अब जैसे मैंने यहाँ पे एक इक्वेशन लिया है, इसके मुझे रूट फाइंड करना है, तो इसके लिए मैं इस सूत्र को आसानी से काम में ले सकता हूँ। देखिए यहाँ पर a बराबर वन है, एक्स स्क्वायर के साथ देखिए कोई बड़ी संख्या दिखाई नहीं दे रही, दो तीन चार पाँच, इस साथ क्या हुआ, इसके साथ अपना वन है। हमेशा याद रखिए वन को दिखाया नहीं जाता है, लेकिन जब उसकी ज़रूरत पड़ती है तो हम वहाँ से उसको लिख लेते हैं। बी एक्स के साथ यहाँ पर टू आ रहा है, सी ये कांस्टेंट अपने चिन्ह के साथ लेना, माइनस का है तो माइनस का एक सौ तैंतालीस। ओके, आसान है। अब आप क्या करो, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, बी का स्क्वायर माइनस चार गुणा ए गुणा सी, ओके, बट्टे टू गुणा ए। तो यहाँ पर बच्चों देखिए माइनस है, ये भी माइनस, तो माइनस गुणा माइनस आपका प्लस हो जाता है, हमेशा ध्यान रखिए। तो यहाँ पर इसका गुणा करवाया तो पाँच सौ बहत्तर आया, जोड़ा तो पाँच सौ छिहत्तर आ गया, यानी x बराबर माइनस टू प्लस माइनस पाँच सौ छिहत्तर किसका, पाँच सौ छिहत्तर का रूट कितना होता है चौबीस, और बट्टे आपका दो है। अब एक बार हम प्लस का चिन्ह लेंगे तो एक x का वैल्यू आएगा माइनस दो प्लस चौबीस बट्टे दो, तो चौबीस में से दो जाएगा आपका कितना आएगा बाईस, बाईस बट्टे दो ग्यारह आ गया। और एक बार हम माइनस का चिन्ह लेंगे बीच में तो आपका आएगा माइनस का छब्बीस बट्टे दो, तो आपका आ गया माइनस का तेरह। तो इस प्रकार से इस समीकरण के जो रूट निकल कर आए हैं वो ग्यारह और माइनस तेरह हैं। ओके, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि यह आपको आसान लगा है। इस तरीके से आप अन्य इक्वेशन के भी मूल आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। जितनी आपकी प्रैक्टिस उतनी यहाँ पर आपको अच्छी स्पीड मिलेगी। धन्यवाद।